ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको सूर्य ग्रहण से संबंधित जानकारी दे रहा हूं। साल दो हज़ार तेईस का पहला सूर्य ग्रहण पड़ने वाला है। गर्भवती महिलाओं को विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। साथ ही चार कौन सी राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। दोस्तों, जब भी सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण पड़ता है तो गर्भवती महिलाओं को विशेष रूप से ध्यान रखना होता है। गर्भवती महिलाओं को पांच कार्यों का नियम का पालन करना चाहिए। पांच कार्य नहीं करने चाहिए, नहीं तो इसका प्रभाव बच्चे पर पड़ता है। ग्रहण भारत में हो या ना हो, लेकिन फिर भी गर्भवती महिलाओं को नियमों का पालन जरूर करना चाहिए। बीस अप्रैल को साल दो हज़ार तेईस का पहला सूर्य ग्रहण सुबह सात बजकर के चार मिनट से शुरू होगा और दोपहर को बारह बज के उनतीस मिनट तक रहेगा। सूर्य ग्रहण से बारह घंटे पहले ही सूतक काल शुरू हो जाता है। सूतक काल को अशुभ समय माना जाता है और इस समय में कई नियमों का पालन करना चाहिए। भारत में यह ग्रहण दिखाई नहीं देगा, इसलिए सूतक काल का कोई विचार नहीं है। भारत के अंदर यह ग्रहण नहीं पड़ने वाला है, भारत से बाहर पड़ेगा, लेकिन गर्भवती महिलाओं को ध्यान रखना होगा। बीस अप्रैल दो हज़ार तेईस गुरुवार को लगने वाला सूर्य ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा, इसी वजह से ग्रहण का सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। यह सूर्य ग्रहण कंबोडिया, चीन, America, Micronesia, Malaysia, Fiji, Japan, Samoa, Solomon, Brunei, Singapore, Thailand, Antarctica, Australia, New Zealand, Vietnam, Taiwan, Papua New Guinea, Indonesia, Philippines, दक्षिण हिंद महासागर, दक्षिण प्रशांत महासागर ऐसी जगहों पर यह ग्रहण दिखाई देगा। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य अपनी उच्च राशि में रहेंगे, जहां उनके साथ बुध और राहु भी मौजूद रहेंगे। साथ ही इस ग्रहण के दो दिन बाद ही गुरु का राशि परिवर्तन होगा। ऐसे में कई राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। मेष राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, धनु राशि और कुंभ राशि। दोस्तों, इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा रहने वाला है। सूर्य मेष राशि और अश्विनी नक्षत्र में घटित हो रहे इस ग्रहण का विशेष प्रभाव मेष राशि वालों पर रहने वाला है। ग्रहण के समय मेष राशि वालों को सावधान रहने की सलाह दी जाएगी। साथ ही सिंह राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि और मकर राशि वालों के लिए सूर्य ग्रहण उतार चढ़ाव लेकर आ रहा है, जबकि वृषभ राशि, मिथुन राशि, धनु राशि और मीन राशि वालों पर इसका शुभ प्रभाव ज्यादा रहने वाला है, यानी ज्यादा शुभ प्रभाव रहेगा। गर्भवती महिलाओं को पांच कारणों का ध्यान रखना होगा। देखो, अग्नि नहीं जलानी है सात बजे से लेकर के बारह बजे, साढ़े बारह बजे तक। उसके बाद में सोना नहीं है, विशेष रूप से ध्यान रखें। कोई भी फल सब्जी आदि नहीं काटनी है। साथ ही कपड़े आदि नहीं धोने हैं और कुछ खाना नहीं है। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। आप जूस वगैरह पी सकते हैं, लेकिन चबाने वाली कोई भी चीज़ आपको नहीं खानी है। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना होगा। हालांकि इसका प्रभाव भारत के अंदर नहीं है, लेकिन फिर भी आप ध्यान रखें। ग्रहण के बाद में दान पुण्य करें, लाल वस्तु का दान करें, भगवान की पूजा करें, भगवान शिव का अभिषेक करें, जिससे आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। तो विशेष रूप से इन बातों का ध्यान रखना है। ग्रहण की पूरी जानकारी मैंने आपको दी है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें और इन नियमों का पालन जरूर करें। ओम नमः शिवाय।